नमस्कार दोस्तों, समस्याएं आपकी समाधान हमारा के YouTube channel में मैं जतिन सहगल आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे बृहस्पति महाराज के गोचर के बारे में, जो कि 6 अप्रैल सन 2021 को मकर राशि छोड़ करके, अपनी नीच राशि को छोड़ करके कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे और 14 सितंबर सन 2021 तक वो इसी राशि में रहेंगे। तो विभिन्न राशियों पर इसका क्या प्रभाव रहेगा, इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बारी है mesh rashi के जातकों के लिए। mesh rashi के जातकों के लिए बृहस्पति महाराज का गोचर अब तक उनके टेंथ हाउस में था और अब वो टेंथ हाउस को छोड़ करके उनके इलेवेंथ हाउस में आ रहे हैं। दोस्तों, पौराणिक jyotish में ऐसा बोला गया है कि बृहस्पति महाराज जहां पर बैठते हैं वहां पर वो खराब करते हैं और जहां पर वो देखते हैं वहां पर वो अच्छा करते हैं। हालांकि मेरा ऐसा बिल्कुल मानना नहीं है कि जहां पर वो बैठते हैं वहां पर वो खराब करते हैं। यह जरूर होता है कि कई बार उस घर के फलों को प्राप्त करने के लिए हमें कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने पड़ते हैं, क्योंकि बृहस्पति महाराज एक नैसर्गिक शुभ फलदायी ग्रह हैं और उस घर के घर को एक्सपेंड करते हैं जहां पर वो बैठते हैं। तो दोस्तों, mesh rashi के जातकों के लिए बृहस्पति महाराज का गोचर उनके इलेवेंथ हाउस में आ रहा है। इलेवेंथ हाउस हमारे बड़े भाई बहनों का होता है, हमारे स्वयं कमाए हुए धन का होता है, हमारे डिजायर्स का, हमारे एम्बिशंस का होता है। तो जितने भी mesh rashi के जातक हैं, उनकी जो भी डिजायर्स होंगे अब उनको वो पूरा कर पाएंगे। उनकी आय में यानी स्वयं कमाए हुए धन यानी लाभ में भी वृद्धि होगी। हालांकि दोस्तों, बृहस्पति महाराज थोड़े से एक क्या है कि ईगोइस्टिक प्लैनेट, क्योंकि टीचर भी माने गए हैं, तो ऐसा हो सकता है कि आपके बड़े भाई बहन थोड़े से ईगोइस्टिक हो सकते हैं, तो आप उनको एक राय दे सकते हैं कि ऐसे समय में वो ईगोइस्टिक ना हो। इसके अलावा दोस्तों, बृहस्पति महाराज की तीन दृष्टियां होती हैं, पांचवी, सातवीं और नौवीं। तो दोस्तों, बृहस्पति महाराज की mesh rashi के जातकों के लिए एक, दो, तीन, चार, पांच, पांचवी दृष्टि उनके थर्ड हाउस पे आ रही है। थर्ड हाउस हमारे करेज का, हौसले का, हमारे पड़ोसियों का, इन सब का होता है। तो जितने भी mesh rashi के जातक हैं उनका इस बार करेज, हौसला काफी अच्छा रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, उसमें काफी बढ़ोतरी होगी। जो आपके पड़ोसी होंगे वो हो सकता है चेंज होकर के अच्छे पड़ोसी आ जाए, अगर कुछ पहले से कुछ वाद विवाद की स्थितियां थी तो वो दूर होने की संभावनाएं बनेगी। छोटा भा, छोटे भाई बहनों की भी वृद्धि के लिए वो काफी अच्छा रहेगा। इसके अलावा दोस्तों, बृहस्पति महाराज की सातवीं दृष्टि उनके पंचम स्थान पे आएगी। पंचम स्थान संतान का, बुद्धि का, विद्या का होता है। तो जितने भी mesh rashi के जातक हैं, ऐसा हो सकता है कि कुछ नया, आ, कुछ विद्या प्राप्त करने की और अग्रसर हो सकते हैं, कुछ अलग कोर्स, और बुद्धि भी उनकी बहुत तीक्ष्ण रहेगी, काफी हद तक अच्छा रहेगा। और जिन भी लोगों को ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं संतान उत्पत्ति में अब तक समस्या आ रही थी, तो अब संतान उत्पत्ति के योग भी बन जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों, बृहस्पति महाराज की जो नौवीं दृष्टि है वो उनके सेवंथ हाउस पे आएगी। सेवंथ हाउस हमारे स्पाउस होता है, डेली इनकम का हमारा वो हाउस होता है, डेली इनकम में बढ़ोतरी होगी। और अगर mesh rashi के कुछ ऐसे जातक है जिनके विवाह अभी तक नहीं हो पा रहा था, कुछ अड़चने रुकावटें हो रही थी, तो वो अड़चने रुकावटें भी दूर हो जाएंगी और उनके विवाह के भी अच्छे योग बन जाएंगे। पर दोस्तों, जैसा मैंने हमेशा कहा कि ये तो केवल एक गोचर होता है, सबसे पहले हमारी जन्म कुंडली ही काम करती है, जो कि हमारी जन्म तिथि, जन्म समय, जन्म स्थान के अनुसार तैयार होती है और उसमें चल रही महादशा, अंतरदशा जो डिनोट करती है उसी से हमें पता चलता है। यदि वो पहले से अच्छे नक्षत्र में चल रही है, यानी उसका स्टार लॉर्ड, सब लॉर्ड, सब सब लॉर्ड बहुत बढ़िया है, तो ये गोचर हमें हेल्प कर जाता है और हमें चीजें मिल जाती हैं। परंतु यही अगर वो नेगेटिव नक्षत्र में चल रहा होता है तो उतनी मदद हमें मिल नहीं पाती। तो दोस्तों, jyotish कभी भी, जैसा मैंने हमेशा कहा, डराने के लिए कभी भी नहीं बनाया गया। एक चीज हमेशा से बोलता हूं और बोलता रहूंगा कि astrology is a divine science, no one can change your destiny, but yes you can balance the things. यानी jyotish एक दिव्य विज्ञान है, भाग्य आपका कोई नहीं बदल सकता, परंतु हां आप अपने जीवन में होने वाली घटनाओं को थोड़ा संभाल अवश्य सकते हैं पॉजिटिव कर्मास करके। तो जितने भी mesh rashi के जातक, यदि उनको ऐसा लगता है कि यहां इतना गोचर से हमें मदद नहीं मिल रही है और कुछ समस्याएं अभी भी आ रही हैं, तो उनके लिए बहुत बढ़िया यह रहेगा कि वो हर थर्सडे यानी हर बृहस्पतिवार को चने की दाल या बेसन या केले का दान या कोई बुक, जो हमारी पढ़ाई के लिए जो बुक होती है, वो किसी गरीब जरूरतमंद को यदि वो दान करेंगे तो देखेंगे ये बृहस्पति का गोचर भी उनके लिए अच्छा होता चला जाएगा। बाकी मेरी शुभकामनाएं mesh rashi के जातकों के साथ हैं। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। मैं jatin sehgal, समस्याएं आपकी समाधान हमारा यूट्यूब चैनल। धन्यवाद।